हेलो दोस्तों, वेरी गुड इवनिंग। स्वागत है सबका इन्फोबेयर चैनल में। मैं हूं आपका दोस्त आपका बेयर। स्वागत कर रहा हूं दोस्तों सबका मेरे चैनल में। आज फर्स्ट ऑफ फरवरी है और दोस्तों आज budget का पहला दिन था, काफी बढ़िया रहा दोस्तों। आप देख सकते हो मार्केट में तहलका मच चुका है। सेंसेक्स लगभग ढाई हजार पॉइंट से बढ़ा हुआ है और निफ्टी 600 प्लस पॉइंट से बढ़ा हुआ है। मेरे ख्याल से जब तक मुझे याद है दोस्तों, इतना बड़ा रैली आज तक मार्केट में कभी नहीं देखा गया था। ये पहली बार देखने को मिल रहा है दोस्तों और बहुत ही अच्छा लग रहा है। रिकवरीज बहुत ही जल्दी हो रही है। जिस तरह से मार्केट गैप डाउन हुआ था और इतना बड़ा, अ, क्रैश देखने को मिला था, उसके बाद में ये बहुत बड़ी रिकवरी है। क्या है उसके बारे में तो बात करेंगे, साथ में आज हम लोग budget के बारे में बात करने वाले हैं दोस्तों। यहाँ पर मैं आपके लिए 10 पॉइंट्स लेकर के आया हूं जो आपको हमारे लाइफ में जो है वो इंपैक्ट कर सकते हैं। तो क्या है वो 10 पॉइंट, पूरे के पूरे जानेंगे दोस्तों। बने रहिएगा वीडियो में आखिर तक, बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं करनी है, आराम से वीडियो देखिएगा, कोई वीडियो लंबा नहीं रहने वाला है, 8 मिनट से ज्यादा वीडियो बिल्कुल भी नहीं रहेगा, तो बने रहिएगा। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो, अभी तक Subscribe नहीं किया हुआ है और ऐसे वीडियोस देखना चाहते हो, पसंद है हमारे वीडियोस देखना, तो बिल्कुल हमारे चैनल को Subscribe करना पड़ेगा दोस्तों। और साथ ही साथ में Telegram चैनल से जुड़ना बहुत जरूरी है दोस्तों, वहां पर बहुत सारा डेटा हम लोग शेयर करते हैं, जैसे कि आपको वीडियोस आते हैं, आपके लिए शेयर पैटर्न्स आते हैं, आपको चार्ट के फोटोज आते हैं, साथ ही साथ में डेली अपडेट्स होते हैं, काफी सारा मटेरियल है दोस्तों, वो भी टोटल फ्री ऑफ कॉस्ट, वो भी लाइफ टाइम के लिए, कोई पैसा चार्ज नहीं किया जा रहा है दोस्तों। यहाँ पे कोई भी सवाल पूछना है, कोई भी क्वेश्चन है, कॉल कर सकते हो, बात कर सकते हो हमारे एग्जीक्यूटिव से, बिल्कुल आपके लिए फ्री ऑफ चार्ज है दोस्तों। अब बात आगे बढ़ाते हैं, बात करते हैं दोस्तों Budget 2021 के फर्स्ट डे के बारे में, जहां पर आपके लिए और हमारे लिए देखते हैं क्या है। दोस्तों आज बात कर रहे हैं हम लोग budget के बारे में। हमने देखा nirmala सीतारमन जी आज budget प्रेजेंट कर रही थी, उन्होंने first time digital budget present किया हुआ है, टैबलेट पर यह budget लिया गया है आज, और हमारे सब के लिए ये बहुत ही जल्द इसका सॉफ्ट कॉपी जो है वो ऑनलाइन अवेलेबल रहेगा। हम सब लोग पहली बार जो है वो budget को प्रॉपरली पढ़ सकते हैं। हाईलाइटेड पॉइंट्स मैं आपके लिए लेकर के आया हूं इस budget में, हम जैसे नॉर्मल लोगों के लिए, आपके लिए, मेरे लिए, बीइंग एन इंडिविजुअल, हमारे लिए इस budget में आज क्या था उसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं दोस्तों। मैं आपको लेकर के चलता हूं दोस्तों मनी कंट्रोल की वेबसाइट पे, वहां पर 10 पॉइंट्स हैं जिसके बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं, जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। वो मैं आपको पॉइंट्स बताऊंगा, उसके एक्सप्लेनेशन के साथ में डिटेल में समझाऊंगा आपको हर एक पॉइंट को तोड़ तोड़ के, ताकि आपके समझ में आ जाए आपको क्या बेनिफिट होने वाला है इस budget से और आपका क्या नुकसान होने वाला है इस budget से।
देखिए दोस्तों, हम लोग आप मनी कंट्रोल पे है। पहला पॉइंट ये है, senior citizen need not file income tax returns. बहुत ही बढ़िया न्यूज है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर सीनियर सिटीजन को बोला गया है कि उनको इनकम टैक्स भरने की जरूरत नहीं है, लेकिन यहाँ पर क्लॉज यह डाला गया है कि सीनियर सिटीजन की अगर बात आती है तो 65 प्लस जो होते हैं उनको सीनियर सिटीजन बोला जाता है, जिनकी जो है अगर हम लोग काउंट करें तो काफी बड़ा पॉपुलेशन बन जाता है। सो इन्होंने जो एज है सीनियर सिटीजन का, इनके हिसाब से वो 75 प्लस रखा हुआ है। तो 75 प्लस वाले सीनियर सिटीजन वैसे भी हमारे पास बहुत कम रहेंगे। और यहाँ पर बात यह बोली गई कि जिनको पेंशन मिलती है या जिनके एफडी पे इंटरेस्ट आता है वो इनकम इनकम टैक्स में नहीं आएगा। अगर उतना ही इनकम है आपका तो आपको इनकम टैक्स बिल्कुल भरने की जरूरत नहीं है, चाहे जितना कमाओ। लेकिन यहाँ पर एक पॉइंट जो है वो दोस्तों मिस हुआ यहाँ पे कि अगर डिविडेंड इनकम किसी का आ रहा है तो उसका क्या, ये पॉइंट यहाँ पर मेंशन नहीं है, जो कि एक वैलिड पॉइंट है, क्योंकि काफी ज्यादा एजुकेटेड सीनियर सिटीजन्स हैं या उनके बच्चे हैं जो पढ़े लिखे हैं, वो अपने पेरेंट्स के नाम पर जो है वो स्टॉक्स मार्केट में इन्वेस्टमेंट करते हैं, पोर्टफोलियोज बनाते हैं उनके नाम से, तो वो जो पैसा होगा उसका क्या होगा, क्या उसके ऊपर टैक्स लगेगा नहीं लगेगा, यहाँ पर कोई भी क्लेरिफिकेशन इसके ऊपर नहीं दिया गया है फिलहाल तो, ठीक है। दूसरा पॉइंट जो है दोस्तों, deposit insurance cover to be better structured. अभी ये क्या बात है बताता हूं दोस्तों। देखिए क्या है, जब भी कोई हम लोग अपना पैसा बैंक में डिपॉजिट कर देते हैं और उस बैंक पे अगर हमारे विजय माल्या साहब, नीरव मोदी साहब, ऐसे लोगों की अगर कृपा हो जाती है तो बैंक कंगाल हो जाता है। और यहाँ से जो हमारे जैसे लोगों ने पैसे डिपॉजिट करे होते हैं उनको पैसे मिलते नहीं है, फिर उनके ऊपर कैप लगाई जाती है कि महीने में दस हजार रुपए निकाल सकते हो, पंद्रह हजार निकाल सकते हो। हमने वो टाइम पे देखा भी, एक भाई साहब के लड़की की शादी थी और बैंक से सिर्फ दस हजार रुपए निकाल सकते थे। तो ऐसी सिचुएशन आ जाती है हमारे लोगों के ऊपर इन लोगों की वजह से। तो अभी यहाँ पर करना क्या है, देखिए सिचुएशन ये थी, गवर्नमेंट ने लास्ट बजट में बोला गया था कि अगर ऐसे कुछ प्रॉब्लम होता है तो आपको एक लाख रुपए तक का कवर गवर्नमेंट की तरफ से दिया जाएगा, यानी आपका पैसा अगर लूज होता है वहां पे तो गवर्नमेंट आपको कम से कम एक लाख रुपया तो पर अकाउंट देगी। अभी इस बजट में अमाउंट जो है वो बढ़ाकर जो है वो पांच लाख कर दी गई है। तो एक बहुत ही बढ़िया न्यूज है, बहुत ही बढ़िया न्यूज है मेरे लिए। और आ, सबसे बड़ी बात, माफ कीजिएगा मैं थोड़ा सा यहाँ पर गलत हो गया, एक लाख जो है पिछले टू पिछले बजट में थी, पिछले बजट में इसको पांच लाख तक कर दिया गया था और यही अमाउंट को अभी एक्सटेंड करने का प्लान है।
और यहाँ पर एक कंडीशन लगाई गई है लिक्विडेशन की, अगर वो बैंक लिक्विडेशन में चला जाता है तभी यह होता था, बट अभी उससे पहले अगर कुछ हम लोग कर सकते हैं इस मैकेनिज्म को रिपेयर करने के लिए तो वो एक हेल्प यहाँ पर की जाएगी। तो वो भी एक सही पॉइंट है और ये एक बढ़िया न्यूज़ है, खास करके जो ज्यादा लोग एफडी पे बिलीव करते हैं या बैंक में हेवी अमाउंट रखते हैं या फिर एक ही जगह पर अपना पैसा रखना अच्छा लगता है उनको या बिलीव है उनका, तो उनके लिए एक बहुत ही अच्छा पॉइंट है। बट मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से दोस्तों देखिएगा, अगर आपके पास बैंक है तो मल्टीपल बैंक अकाउंट बनाइए, दो या तीन हो, और अपना सारा जो भी पैसा है वो अलग-अलग बैंकों में आप डिपॉजिट करा सकते हैं। सारा का सारा पैसा आप या कोई भी एक बड़ी अमाउंट जो है किसी सर्टन बैंक में आप डिपॉजिट बिल्कुल ना करें, उसको डिवाइड करके आपको या अलग-अलग बैंक में जो है वो इन्वेस्ट करना है, और वही एक सही तरीका है दोस्तों इन्वेस्टमेंट का। तीसरे पॉइंट पे आते हैं दोस्तों, देखिए यहाँ पर social security benefits extended to many more workers. Okay, ये पॉइंट देखकर दोस्तों जरा समझने वाला है। देखिएगा कोरोना की वजह से काफी लोगों की जो नौकरियाँ चली गई थी और उसके चलते जो एजुकेटेड लोग थे they are they move to freelancing assignments, वो uh, काम लेने लगे छोटा मोटा, और वहाँ से जो इनकम जनरेट हो रहा था उसके ऊपर भी गवर्नमेंट का फोकस आने लगा। तो उनको साथ साथ में जो ई कॉमर्स एम्प्लॉयज होते हैं, ई कॉमर्स सेक्शन के अंडर काम करते हैं, जैसे कि मॉल वाले हो गए या फिर छोटे छोटे शॉप्स वाले हो गए, तो इनको जो है, इन एम्प्लॉयज को जो है <clears throat> सॉरी, इनको जो है वो एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस स्कीम के अंडर लाने की कोशिश है, एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड के अंडर लाने की कोशिश की जा रही है। और यहाँ पे मिनिमम वेज का जो रूल है जो यूएस में और यूके या फिर यूरोपियन कंट्रीज में चलता है, तो कहीं ना कहीं वो रूल यहाँ पर इंप्लीमेंट करने की कोशिश यहाँ पे की जा रही है। साथ ही साथ में वीमेन्स को भी यानी फीमेल्स को भी यहाँ पर इक्वालिटी के लेवल पे आ रही है कि हर एक कैटेगरी में इनको काम होना चाहिए, साथ ही साथ में इनको भी अभी नाइट शिफ्ट में भी काम करना पड़ेगा, तो ये एक कैटेगरी उनके लिए खास करके बनाई गई है। फेसलेस असेसमेंट होगा, ये बहुत ही अच्छा बात है। कोई असेसमेंट किसका हो रहा है, कौन कर रहा है, क्या हो रहा है, किसी को कोई पता नहीं चलने वाला है। तो यहाँ पर you know favouritism का या ऐसा कोई चांस यहाँ पर नहीं होने वाला। यहाँ पर आप कभी भी अपना असेसमेंट के लिए कर सकते हो बातचीत। फिलहाल ये लिमिटेड रखा गया है, आप 10 लाख से कुछ 50 लाख के रुपीस तक का अगर डिस्प्यूट है तो आप बिल्कुल यहाँ पर असेसमेंट करा सकते हो गवर्नमेंट से। फिलहाल यहाँ पर एक कम्युनिटी माफी कमेटी जो है वो बनाई गई है सरकार की तरफ से। इन्वेस्टमेंट चार्टर फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स, अभी यहाँ पे क्या है, काफी सारे फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स गवर्नमेंट के हैं, प्राइवेट कंपनीज के भी है, तो यहाँ पर इनको प्रॉपरली बेचने वाला जो कोई बंदा है या फिर कोई ऐसी कंपनी है या ऐसी कोई कम्युनिटी है जो इसका मिसयूज नहीं कर रही या फिर गलत चीजें बता करके आपको पैकेजेस नहीं बेचे जा रहे, अगर ऐसे कुछ हो रहा है तो इसके ऊपर अभी गवर्नमेंट ने जो है एक अपनी कमेटी जो है वो बनाई हुई है और यहाँ पर आप जाके कंप्लेंट कर सकते हो और इसके ऊपर जो है बिल्कुल एक्शन लिया जाएगा। ये बहुत ही अच्छी बात है। यहाँ पर फास्टर टैक्स रिलैक्सेशन के लिए, रिजोल्यूशन के लिए इन्होंने क्या किया हुआ है देखिएगा। अगर कुछ टैक्स रिलेटेड आपका इशू है तो आप जाकर के कंप्लेंट कर सकते हो और यहाँ पे कोई केसेस अगर पेंडिंग पड़े हुए हैं तो इनका भी एक अमाउंट लिमिट लगा दिया गया है 50 लाख से ज्यादा का। और यहाँ पे जो 6 साल का रीओपनिंग पीरियड हुआ करता था वो कम करके जो है वो 3 साल का रीओपनिंग पीरियड किया गया है। तो ये डायरेक्टली हमारे लिए नहीं है, बट ये हमारे लिए ही है, डायरेक्टली ले लो या इनडायरेक्टली ले सकते हो। यहाँ पर detail pre file tax form से अभी ये क्या चीज है देखिए, हमने एक चीज टैक्स डिडक्शन एट सोर्स, ये कॉन्सेप्ट ही लास्ट बजट में इंट्रोड्यूस की गई थी या फिर उससे शायद लास्ट बजट में थी कि अगर आप किसी को पेमेंट कर रहे हो तो टैक्स आपको काट करके पेमेंट करना है। पहले आप पेमेंट करते थे, बाद में वो भाई साहब टैक्स भरते थे। अभी आपको आपके ही साइड से टैक्स कट करके पेमेंट कर देना है और आपको ही वो टैक्स फाइल कर देना है। एग्जैक्टली इसी तरह से capital gains, interest from banks, post office, यहां से जो मिलने वाला पैसा होगा वो भी अभी इसी तरह से दिया जाएगा। सारे टैक्सेस काट करके ही आपको जो है वो पैसा दिया जाएगा और उसके बाद में आपको फाइलिंग करना है उस पैसे को रीइम्बर्स करने के लिए। तो ये सारी चीजें हैं डिटेल्ड जो प्री फाइल टैक्स फॉर्म्स है उसमें। Deduction home loans interest extended, ये बहुत ही बढ़िया न्यूज है। जो मेरा भाई है या फिर जो मेरे दोस्त है जो घर लेने की सोच रहे हैं या घर ले रहे हैं या ले चुके हैं, उनके लिए बहुत ही बढ़िया न्यूज है दोस्तों। देखिए होम लोन पे जो है वो इंटरेस्ट रेट कम किया जा रहा है, सबसे बढ़िया न्यूज। अगर आपने इंटरेस्ट ले, लोन लेकर के रखा हुआ है तो ये इंपैक्ट करेगा। साथ ही साथ में अगर आप 31 मार्च 2022 तक होम लोन लेते हो तो यहाँ पर भी आपको ये बेनिफिट मिलने वाला है। यानी इससे सबसे बड़ी चीज होगी क्या, रियल एस्टेट में बूम आ सकता है इसके चलते। जहां के यहाँ पर काफी सारे लोग हैं जो प्रॉपर्टी में रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, but due to the heavy prices वो नहीं कर पाते हैं। अभी होम लोन सस्ते हो जाएंगे तो डेफिनेटली ये यहाँ पर एक मूव लिया जाएगा। तो बिल्कुल ऐसे स्टॉक्स में नजर रखिएगा जहां पर होम लोन से रिलेटेड बातें होती हैं या फिर रियल एस्टेट वाले सेक्टर जो है यहाँ पर नजर रखने की बात बनती है। Tax efficient zero coupon bond from infra, यहाँ पर जो है देखिए इंफ्रा स्ट्रक्चर वाली जो भी कंपनी है, चाहे एल एंड टी हो या गवर्नमेंट की कोई कंपनीज हो, यहाँ पर अभी ये जो है ये bonds issue, debt bonds issue कर सकती हैं। ये सबसे बड़ी न्यूज है। डेट बैंड बॉन्ड्स अगर ये इशू कर देती है और आप अगर यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर देते हो tax efficient zero coupon bond, यानी इसका बेनिफिट आपको टैक्सेशन में मिलेगा। जैसे इनडायरेक्टली आप अगर कोई चैरिटी में पैसा देते हो तो एटीसी के अंडर आप उसका बेनिफिट ले सकते हो। एग्जैक्टली यहीं पर भी सेम है, यहाँ पर आपको कॉस्ट Tax efficient zero coupon bond दिया जाएगा, जिसके अंडर आप इसका इनकम टैक्स बेनिफिट में भी इसका यूज कर सकते हो। बट ये कैसे और किस तरह से यह फायदा होगा इसके ऊपर अभी कोई बात फिलहाल की नहीं जा रही है। यहाँ पर देखिए source for non resident Indian, हम हमेशा बात करते हैं कि एनआरआईज की, के लास्ट टाइम भी, भी कोविड की बात हुई कि उनको बाहर से क्यों लाया जा रहा है या फिर गवर्नमेंट उनको प्रायोरिटीज क्यों दे रहे हैं, तो वो काफी सारी बातें हमारे ध्यान में नहीं आती, but they are paying double taxes, ये इसके लिए उनको इंपॉर्टेंस दिया जाता है और ये आपको समझना चाहिए ये बात। डबल टैक्स यहाँ पर होता है तो जो लोग जो है जो अभी शिफ्ट हो गए इंडिया में, रिटर्न आ चुके हैं, तो उनको टैक्स पॉलिसी जो है या फिर क्रेडिट टैक्सेस यानी जो टैक्स भरा हुआ है उसका जो रिम्बर्समेंट होता है वो किस तरह से किया जाएगा, वो थोड़ा डिफिकल्टी भी यहाँ पर सॉल्व करने की कोशिश गवर्नमेंट की तरफ से की जा रही है। तो ये वो 10 की पॉइंट्स थे दोस्तों जहां पर आपको ध्यान रखना है। वीडियो मैं 8 मिनट का बोला था बट ये लगभग 13-14 मिनट का हो चुका है, तो so sorry for that, but points काफी सारे कवर करने की कोशिश की गई है। अब अगले वीडियो में बात करेंगे आज के स्टॉक्स की, मार्केट की, और कल फिर से नया budget नया डिटेल के साथ में हम लोग वापस आ जाएंगे, देखेंगे कल के दिन में budget में क्या देखने को मिलता है। तो ये था मेरा वीडियो दोस्तों, आज वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के शेयर जरूर कीजिएगा और दोस्तों Telegram चैनल से जरूर जुड़िएगा। मिलते हैं बहुत ही जल्द अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।